अभी मैं सुन रहा था अ, कि लोन माफ़ नहीं कर रहे, दिखावा है, बहुत तरह के गालियां दे रहे हैं। ठीक है, अच्छी बात है, आपके पास कोई आंकड़े होंगे, लेकिन जो सरकार की जो नीयत है, योगी आदित्यनाथ जी ने जो एक लाख रुपए से अप टू एक लाख तक के जो लोन है जो किसानों के, उसमें करीब करीब दो टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव करोड़ किसानों को लाभ मिलेगा इसमें, और इसमें करीब करीब बासठ हजार करोड़ इसमें आ, वो कह रहे हैं कि इस तरह से हमको आ, देना पड़ेगा after the crop losses due to the natural calamities.
जी। जी। जी।
वो सारा चीज मिला करके जो पहले इन्होंने कहा था कि भाई लाइकली टू कॉस्ट छत्तीस हजार करोड़ जो स्टेटमेंट है उसमें, लेकिन जो और चीजों को अगर थोड़ा लेके चलेंगे तो उन्होंने कहा था कि बासठ हजार करोड़ हो सकता है, उसको और अगर बढ़ाएंगे तो हो जाएगा।
जी।
अभी ये कह रहे हैं कि कहाँ से लाएंगे। अरे आपको पता होना चाहिए, सरकार की जब नीयत होती है तो बहुत सारे फंड होते हैं जो सरकार के पास पड़े रहते हैं, उन फंडों को किसानों के लिए वैसे भी देना है।
अगर फंड पर है तो फिर केंद्र के अरुण जेटली साहब तो खुद मना कर रहे हैं सर।
किसान नहीं होगा तो केंद्र सरकार है, और वहां से नहीं होगा तो स्टेट के जो जी देखिए, अगर वो मना कर दिए तो केंद्र सरकार कैबिनेट में जाएगा, कि वहां डिसीजन होगा।
अरुण जेटली साहब ने फाइनेंस मिनिस्टर ने सर मना कर दिया फंड वो देने के लिए।
अरुण, माननीय अरुण जेटली जी अकेले सारा निर्णय नहीं लेते हैं इन बड़े निर्णयों में, कैबिनेट का फैसला होगा। अगर इस प्रकार का फैसला होगा तो केवल हो सकता है कि यूपी के लिए नहीं हो, कि अन्य राज्यों में भी एक लाख तक के जो लोन है उन लोनों को माफ किया जाए।
यानी कि ये बात यानी कि ये बात तो आपके बयान से साफ है कि फंड की व्यवस्था थी नहीं, फंड की व्यवस्था से पहले ही घोषणा कर दी गई है।
ये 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 हो सकता है, हो सकता है, बिल्कुल। नहीं नहीं, ये भी नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, आधिकारिक रूप से हो सकता है कि फंड उत्तर प्रदेश सरकार के पास भी हो, और ये भी हो सकता है अगर शॉर्टेज होगा और वो अगर कोई पत्र दिए होंगे, जो मुझे लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने अगर नहीं हुआ होगा उनके पास बजट तो पत्र लिखा होगा।
जी जी ठीक है, वापस लौटूंगा।
अब सारी जानकारी जो है आ, मैं अभी और जानकारी लेता हूं और अभी बताता हूं मैं आपको।
दुष्यंत शर्मा, इत्तेफाक रखते हैं Anand Sahu की इस बात से। क्या लगता है आपको कि भाई फंड फंड है पार्टी के पास?